Hello guys, my name is Sarthak Mehrotra and welcome to my channel Sanskari Gemini. जैसे कि आप लोग थंबनेल देख ही चुके हैं, हम लोग बात करने वाले हैं kedarnath धाम के बारे में। 25 अप्रैल को kedarnath धाम के कपाट हो खुल चुके हैं और उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन, वहाँ का अभी वेदर क्या है, क्या सिचुएशन है, वहाँ पे जाना सेफ़ है कि नहीं, आपको कब जाना चाहिए और वहाँ के जितने भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी, कॉन्टैक्ट डिटेल्स, बेस कैंप की, ऊपर रहने की, होटल्स की, जितने भी लोगों की, तो मैं वो सारी आपको आगे वीडियो में प्रोवाइड करूँगा। तो फटाफट से अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हुआ है तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब। इसी चैनल पे आपको आगे बहुत ही सुंदर सुंदर दर्शन और इन्फॉर्मेशन हर एक चीज़ की बिल्कुल टाइमली, क्योंकि हमारी डेली एक वीडियो आती है, आपको मिलती रहेगी। अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो हमारे चैनल पे अभी हो ऑलमोस्ट होने वाले हैं 49 सब्सक्राइबर्स हुए हैं, 50 सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। मैं तो बहुत खुश हूँ। एंड गाइज एक और सब्सक्राइब करके फटाफट से कर दो 50 सब्सक्राइबर्स और आगे इन्फॉर्मेशन नई नई जगह डिस्कवर करते रहेंगे। सो गाइज चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर मैं बात करूं kedarnath धाम की, 25 अप्रैल को कपाट खुलते टाइम पे भी वहां पे बहुत ही हैवी स्नोफॉल और बारिश हो रही थी, जिसके कारण लोगों को बहुत ही प्रॉब्लम हो रही थी। एंड गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से Registration भी बंद कर दी थी, लेकिन Registration बंद करने के बाद भी वहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे आ गए थे जिनके पास Registration नहीं थी। सो गाइज़ एक ही रिक्वेस्ट है अभी, अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं kedarnath जाने का तो एटलीस्ट 2 से 3 हफ्तों बाद ही प्लान करें वहाँ पर जाने का, क्योंकि अभी वहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ है एंड इतनी ज़्यादा स्नोफॉल, क्योंकि बेमौसम की स्नोफॉल है। सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है कि स्नोफॉल हो रही है वहाँ पे जाएंगे, लेकिन गाइस उसके कारण वहाँ पे किसी भी होटल में पानी, क्योंकि पाइपलाइन में पानी जम चुका है, वहाँ पे जितना भी ट्रैक था वो स्नोफॉल से बार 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 फुल हो जाता है, जिसके कारण वहाँ पे वहाँ पे लोगों को जिसके कारण वहाँ पे लोगों को ट्रैकिंग करने में भी प्रॉब्लम हो रही है। सो अभी मेरी तरफ से तो यही रिकमेंडेशन रहेगी, एटलीस्ट 2 से 3 हफ्ते रुकिए। वैसे Registration हो चुकी है ओपन, 6 मई को मंदिर खुल जाएगा, लेकिन अभी मैं फिर भी बोलूँगा 2 से 3 हफ्ते रुक के उसके बाद प्लान करना वहाँ जाने का। और अभी भी वहाँ पे बारिश लगातार ही हो रही है। जितने भी मेरे पास इन्फॉर्मेशन थी, जिनसे मेरी बात हुई है, तो मैं उनके सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको बेस कैंप के ऊपर रहने के जितने भी रिजॉर्ट्स में या कैफ़ेज़ में मैं रुका हूँ वहाँ पे, तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वो सारे कॉन्टैक्ट्स दे सकता हूँ। आप वहाँ पे उनसे बात करके भी पूछ सकते हैं कैसा वेदर है, वहाँ पे जाना सेफ़ है कि नहीं, कोई भी बुकिंग करानी हो तो आप पहले से ही वहाँ पे करा सकते हैं। हम यात्रा के लिए किसी भी जगह वहाँ पे जाने के लिए, किसी भी धाम में जाने के लिए, तो ऑफिशियल गवर्नमेंट की जो लिंक है वो ये वाला लिंक है जो मैं नीचे भी प्रोवाइड कर रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दूंगा। आप लोग सिर्फ यहीं से बुक करके जाना, क्योंकि यही गवर्नमेंट की ऑफिशियल लिंक है जहाँ से Registration होती है। एंड जैसे कि आप जानते हैं बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो कि वहाँ पे नहीं चल पाते हैं, थोड़े सीनियर होते हैं या जिनके कुछ प्रॉब्लम होती है। सो गाइस अगर आपको हेलीकॉप्टर यात्रा भी बुकिंग करनी है तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी और यहाँ पे भी ऐड कर दूंगा, तो आप इसी के थ्रू, क्योंकि यही ऑफिशियल वेबसाइट है हेलीकॉप्टर बुक करने की, जो हेलीकॉप्टर यात्रा होती है बुक करने की, वहाँ से आप बुक कर सकते हैं, जो कि आपको वो बता सकते हैं, क्योंकि फाटा से भी चलती है और एक जगह से और चलती है, जो कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मेरे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी।
ये था अभी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन केदारनाथ धाम के बारे में जितना मैं आपको प्रोवाइड करा सकता था। और बाकी कोई भी इन्फॉर्मेशन, अगर कोई भी अपडेट मेरे पास आएगा तो आपको Sanskari Gemini पे फटाफट से एक वीडियो आ जाएगी। सो गाइज, अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को कर लेना प्रेस। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है किसी भी चीज़ से रिगार्डिंग, मेरी तरफ से जितनी भी हेल्प हो पाएगी मैं आपको कमेंट के थ्रू प्रोवाइड करा दूंगा सारी की सारी information. So guys, thank you so much for watching my video, like this video. मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।